टू पढ़ा था। आज हम लोग COMPOUND INTEREST का पार्ट थ्री पढ़ने जा रहे हैं। तो COMPOUND INTEREST के पार्ट थ्री में है क्या, ये पहले बता दूंगा कि COMPOUND INTEREST के पार्ट थ्री में हम लोग को पढ़ना क्या है। मैंने बता रखा था कि COMPOUND INTEREST के पार्ट थ्री में हम लोग को रेट निकालना सीखना था कि हर सिचुएशन में रेट को कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो compound interest part three, interest part three, तो हम लोग का COMPOUND INTEREST पार्ट थ्री है। COMPOUND INTEREST के पार्ट थ्री में हम लोग को रेट निकालने सीखना है कि रेट कैसे निकालते हैं। तो जस्ट फॉर एग्जांपल मैं आपको क्वेश्चन ले रहा हूँ कि कैसे क्वेश्चन होते हैं और कैसे रेट निकालना होता है। जैसे पहला क्वेश्चन ले रहा हूँ, रेट होता क्या है। पहले बात हम लोग को रेट जाने के रेट के होता क्या है। रेट जो है एक साल में सौ रुपया पर मिलने वाले इंटरेस्ट की वैल्यू को रेट बोलते हैं। मतलब interest occurred in one year out of hundred rupees is called rate of interest. ये तो क्लियर है बात है आप लोगों को। तो इसलिए मैं जो मेथड सिखाने जा रहा हूँ वो बहुत ही सिंपल मेथड है, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखेंगे, तभी आपको पूरे समझ में आएगा कि रेट किस किस सिचुएशन में आपको बहुत तरह मतलब पाँच छः तरीका से रेट निकालने सिखाऊंगा कि इस तरह का क्वेश्चन दिया हो तो रेट कैसे निकालेंगे। सबके लिए मेथड एक ही होगा, लेकिन देखना बहुत ज़रूरी है आप लोगों को पूरे शुरू से लेकर लास्ट तक के वीडियो को। जैसे मैंने एक दे दिया कि मेरे पास प्रिंसिपल दिया है कि a certain sum of money rupees कुछ भी दे देगा, मान लो कि कम दे देगा कि आपके पास 625 है, कि प्रिंसिपल आपका 625 है और ये प्रिंसिपल जो है आपको दे दिया कि टू ईयर के बाद, टू ईयर के बाद ये अमाउंट के रूप में बन गया 729। क्वेश्चन मैं डाल दूंगा आप लोग को लिखकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इसलिए पहले क्वेश्चन को समझ लें। बोला कि अब मतलब सिंपल सा बात है, मैं बता भी दे रहा हूँ कि a certain sum of money rupees six hundred twenty five become seven hundred twenty nine in two year at a certain rate of compound interest, find the rate of interest. आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालना है। तो सिंपल सी बात है कि प्रिंसिपल को और अमाउंट को एक साल में आपको कन्वर्ट करना होगा, क्योंकि मैंने बताया था कि सौ रुपया पर एक साल में मिलने वाला इंटरेस्ट ही रेट बोला जाता है, इसलिए प्रिंसिपल और अमाउंट को आपको एक साल में कन्वर्ट करना होगा। तो कैसे करते हैं, सपोज करो कि जो हम लोग का फार्मूला होता है ये P equal to A equal to A equal to P one plus R upon hundred by T, यही होता है ना। इसको अगर रेशियो में ले लें तो क्या हो जाएगा, ए बाई पी हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा one plus R upon hundred by T.
तो इसमें अगर टी हटाएंगे, मान लो कि यहाँ पर टी की वैल्यू हम लोग के पास टू होगी, मान लो कि टी की वैल्यू टू होगी, तो अगर इसको हटाएंगे तो क्या होगा, रूट हो जाएगा। अगर टी की वैल्यू थ्री होगी, मान लो टी की वैल्यू थ्री होगी, तो इसे हटाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, क्यूब रूट हो जाएगा। It means कि एक साल में आ जाएगी वैल्यू। तो इसी मेथड को हम लोग इतना लॉन्ग ना कर कर एक सिंपल सा मेथड आपको सिखाने जा रहा हूँ, उसके द्वारा ही कर लेंगे। तो हम लोग को पी लिख देना है और अमाउंट लिख देना है। ये सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव है, ये सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन है। अब ये दो साल के गैपिंग पर है, ये क्या है, ये दो साल के गैपिंग पर है। तो एक साल में लाने के लिए बेटा जो भी वैल्यू होगी, पहले इसको तो कटा लेंगे, कट सकता है आपस में, मिनिमाइज कर लेंगे। नहीं हो रहा है तो इसे एक साल में लाने के लिए रूट निकालेंगे। दो साल को एक साल में लाने के लिए रूट निकालेंगे। तो यहाँ पर रूट निकाल दिया, six twenty five seven two nine हो गया। अब इसका रूट हो जाता है ट्वेंटी फाइव और इसका रूट हो जाता है ट्वेंटी सेवन, इसका रूट हो जाता है ट्वेंटी सेवन। मतलब पच्चीस रुपया क्या हो गया प्रिंसिपल, और अमाउंट क्या हो गया ट्वेंटी सेवन। तो पच्चीस रुपया के बदले में एक साल में आपको क्या मिला है, सत्ताईस रुपया मिला। अगर पच्चीस रुपया प्रिंसिपल है और अमाउंट मिला सत्ताईस रुपया, तो इंटरेस्ट क्या मिला? तो देखो इंटरेस्ट निकालने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, इंटरेस्ट निकालने के लिए अमाउंट माइनस प्रिंसिपल लिख सकते हैं। तो अमाउंट आपके पास पच्चीस हो गया और प्रिंसिपल आपका पच्चीस, अमाउंट सत्ताईस हो गया, प्रिंसिपल पच्चीस हो गया। It means कि इसे हम लोग बोल सकते हैं कि जो मेरा इंटरेस्ट यहाँ बन रहा होगा वो दो रुपया बन रहा होगा। मतलब पच्चीस रुपया प्रिंसिपल पर आपको दो रुपया का इंटरेस्ट मिल रहा है। जब प्रिंसिपल की राशि पच्चीस रुपया है तो आपको इंटरेस्ट की वैल्यू दो रुपया है, तो इंटरेस्ट सौ रुपये पर क्या मिलेगा एक साल में, ये तो एक साल में कन्वर्ट हो गया। It means कि एक साल में आपको दो रुपया इंटरेस्ट मिला, कितने रुपया पर, ये पच्चीस रुपया पर, इंटू क्या कर दिया, सौ कर दिया, पच्चीस चौके सौ, मतलब आठ परसेंट का इंटरेस्ट हो गया। बहुत ही सिंपल मेथड है, बस इसको सीखने की कोशिश करें कि सिंपल सी बात है, कहीं भी रेट आपको निकालना हो, किसी भी तरह का क्वेश्चन दिया हो, अगर आपको रेट निकालना हो तो दो मेथड लगाओगे। एक तो कि प्रिंसिपल और अमाउंट को आप एक साल में कन्वर्ट करोगे, प्रिंसिपल अमाउंट को जब एक साल में कन्वर्ट कर लेंगे तो उनके बीच का जो डिफरेंस होगा वो क्या बन जाएगा, इंटरेस्ट बन जाएगा। अब प्रिंसिपल तो हमेशा छोटा वाली वैल्यू ही होगी, तो जैसे यहाँ पर छः छः सौ पच्चीस था, सात सौ उनतीस था, एक साल में कन्वर्ट करने के लिए क्या बोला कि अगर दो साल में होगा तो एक साल में लाने के लिए रूट करेंगे, अगर तीन साल में होगा तो एक साल में लाने के लिए क्यूब रूट करेंगे। तो इसे रूट कर लिया तो ये पच्चीस हो गया, इसे सत्ताईस हो गया, मतलब इंटरेस्ट की वैल्यू दो रुपया हो गई। अब आपको दो रुपया इंटरेस्ट मिला तो एक साल में सौ रुपये पर क्या मिलेगा, तो दो रुपया इंटरेस्ट मिला, ये पच्चीस रुपया जब प्रिंसिपल था, जब सौ रुपया होगा तो इंटू सौ कर देंगे, एक साल में आ, मतलब इन रेट आ जाएगा। एक एग्जाम्पल और लेते हैं।
मान के चलो कि क्वेश्चन दिया कि आपके पास ये प्रिंसिपल अमाउंट दिया, प्रिंसिपल दे दिया है कि प्रिंसिपल कोई वैल्यू 512 है और थ्री ईयर का COMPOUND INTEREST, थ्री ईयर का जो COMPOUND INTEREST है दो सौ सत्रह रुपया है, दो सौ सत्रह सत्रह रुपया है। अब आपको निकालना है find the rate, find the rate of interest. मतलब कोई प्रिंसिपल है अ सर्टेन मनी द कम, ऐसे क्वेश्चन दे देगा कि the compound interest on rupees five hundred twelve, the compound interest on rupees five hundred twelve after three year, after three year become two hundred seventeen, find the rate of interest. अब यहाँ पर आपके पास वहाँ पर पहले वाले क्वेश्चन में प्रिंसिपल दिया था और अमाउंट दिया था, लेकिन इस वाले क्वेश्चन में प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दे दिया है और आपको अमाउंट निकालना है। तो मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि कभी भी अगर प्रिंसिपल दिया हो, इंटरेस्ट दिया हो या अमाउंट दिया हो, तो सबसे पहले हम लोग प्रिंसिपल और अमाउंट का ही रेशियो निकालेंगे। हमेशा किसका रेशियो निकालेंगे? प्रिंसिपल और अमाउंट का रेशियो निकालेंगे। तो अमाउंट तो यहाँ पर दिया नहीं गया है, मतलब मिश्रधन तो दिया नहीं गया है, तो इसे हम लोग क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, इसको कन्वर्ट करने के लिए हम लोगों को प्रिंसिपल हो गया और अमाउंट निकालने के लिए, तो प्रिंसिपल अमाउंट इक्वल टू होता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। तो प्रिंसिपल आपके पास पाँच सौ बारह रुपया है और इंटरेस्ट आपका दो सौ सत्तर रुपया है, इसे जोड़ देंगे तो सेवन ट्वेंटी नाइन बन जाएगा। तो प्रिंसिपल हो गया बेटा पाँच सौ बारह और अमाउंट हो गया सेवन टू नाइन। अब ये तीन साल का है, ये तीन साल के बाद अमाउंट बना। मैंने बताया था कि एक साल में कन्वर्ट करना होगा, तो दो साल को एक साल में लाने के लिए रूट करते हैं और तीन साल को एक साल में लाने के लिए क्यूब रूट करते हैं। तो इसे हम रूट क्यूब रूट कर लेंगे, पाँच सौ बारह और सात सौ उनतीस, इसका आठ हो गया, इसका नौ हो गया। अब ये एक साल में कन्वर्ट हो गया, मतलब एक साल में प्रिंसिपल और अमाउंट के बीच का जो रेशियो मिला वो एट और नाइन का मिला। तो इंटरेस्ट क्या मिला आपके पास, इनके बीच का जो डिफरेंस होगा, मतलब इंटरेस्ट क्या, nine minus eight equal to one. अब रेट निकालना है तो एक रुपया आपको इंटरेस्ट मिल रहा है आठ रुपया पर, तो आपको सौ रुपया पर क्या मिलेगा, या एक बटा आठ का मतलब साढ़े बारह परसेंट होता भी है। तो इसे हम लोग सॉल्व करेंगे तो चार से दो बार में कट कर ये साढ़े बारह परसेंट आ जाएगा। क्या आएगा, चार से कटा दोगे दो बार में, चार से कटा दोगे पच्चीस बार में, तो पच्चीस बटा में दो मतलब साढ़े बारह परसेंट। तो यहाँ पर रेट की वैल्यू साढ़े बारह परसेंट हो गई। अब समझ में आया होगा आप लोगों को कि अगर प्रिंसिपल अमाउंट दिया हो तो डायरेक्टली प्रिंसिपल अमाउंट को एक साल में रिड्यूस कर लेंगे। अगर प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दिया हो तो प्रिंसिपल और इंटरेस्ट को क्या करेंगे, पहले एक साल में लाएंगे, अमाउंट बनाएंगे। अमाउंट कैसे बना सकते हैं, तो ऐड कर लेंगे प्रिंसिपल में इंटरेस्ट को, अमाउंट बन जाएगा। अगर मान लो कि प्रिंसिपल अमाउंट ना देकर क्वेश्चन नंबर ए टू था, एक क्वेश्चन नंबर ए टू था, अब क्वेश्चन नंबर थ्री लेकर चल रहा है।
क्वेश्चन नंबर थ्री, अब मान लो कि क्वेश्चन नंबर थ्री में आप लोगों को अमाउंट अमाउंट ही दिया हो, मान लो कि प्रिंसिपल दिया नहीं दिया हो और अमाउंट दिया है, दो अमाउंट दिया है। क्वेश्चन बोल देगा कि a certain sum of money become, a certain sum of money become three four five six after two year, after two year and become, and become six seven five zero after five year, and become six seven five zero after five year. Find the rate of interest, compound interest. तो बोला कि कोई प्रिंसिपल है, वो प्रिंसिपल जो है दो साल में इंटरेस्ट लगने के बाद थ्री फोर फाइव सिक्स के बराबर हो गया, और वही प्रिंसिपल पाँच साल में इंटरेस्ट लगने के बाद सिक्स सेवन फाइव जीरो हो गया, और रेट था COMPOUND INTEREST. तो बोला कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या रहा होगा। तो यहाँ पर हम लोग के पास प्रिंसिपल तो दिया ही नहीं है, तो प्रिंसिपल नहीं दिया है तो इसे हटा देंगे हम लोग ने। तो दो अगर अमाउंट आपको दिए गए हैं, किसी भी क्वेश्चन में COMPOUND INTEREST के दो अमाउंट दिए गए हैं, तो पहला वाला अमाउंट प्रिंसिपल बन जाएगा और दूसरा वाला अमाउंट अमाउंट बन जाएगा। मान लो ये बन जाएगा प्रिंसिपल, ये बन जाएगा प्रिंसिपल और ये बन जाएगा अमाउंट, और इनके बीच का डिफरेंस क्या हो जाएगा, तीन साल, दो साल के बाद और ये पाँच साल के बाद हो गया, मतलब तीन साल के बाद, मतलब तीन साल की गैपिंग में वैल्यू है। तो तीन साल में ये प्रिंसिपल बना और ये अमाउंट बना। अब इसे क्या करेंगे, एक साल में कन्वर्ट करेंगे। अब इसको मैंने बताया था कि अगर ये वैल्यू कट सकती है, जितना कट सकती है उतना कटा लेना, या ध्यान देना कि दो साल में है तो रूट निकलना चाहिए हम लोग को, या तीन साल में है तो क्यूब रूट निकलना चाहिए। वो हंड्रेड परसेंट निकलना ही निकलना है। क्वेश्चन नंबर थ्री था, ये हंड्रेड परसेंट निकलना ही निकलना है। दो साल में होगा तो स्क्वायर रूट, और तीन साल में होगा तो क्यूब रूट, और फोर ईयर में होगा तो फोर रूट। तो इसे हम लोग कटाएंगे, अभी डायरेक्टली क्यूब रूट तो है नहीं मेरे पास, तो इसे हम लोग कटाएंगे तो दो से कटा लेंगे तो एक बार में हो गया, ये सात हो गया, दो हो गया, आठ हो गया, और ये थ्री हो गया, और ये थ्री हो गया, और ये सेवन हो गया, और ये फाइव हो गया। अब ये हो गया। अब और कटा भी सकते हैं, इससे भी कटा सकते हैं, लेकिन मुझे ये दिख रहा है कि ये एक cube root perfect cube root है और ये भी परफेक्ट क्यूब रूट है। अगर आपको नहीं समझ में आता तो इसको और कटा सकते हो, मतलब कटाते कटाते छोटा दम कर देना, वहाँ तो आपको क्यूब रूट मालूम ही हो जाएगा कि इसका क्यूब रूट है। तो इसका बेटा एक साल में हम लाने के लिए हम लोग ने क्या करेंगे, क्यूब रूट करेंगे। तीन साल में हो गया, ये दो साल था, ये पाँच साल था, तो तीन साल हो गया, one seven two eight three three seven five. अब इसे निकालेंगे तो ये बारह का क्यूब है और इसे निकालेंगे तो ये पंद्रह का क्यूब है। तो प्रिंसिपल अमाउंट क्या हो जाएगा, दो और तीन साल में हो जाएगा, दो साल में मतलब एक साल में हो जाएगा। इट मीन्स कि जो इंटरेस्ट मिला हम लोग के पास, इंटरेस्ट की राशि तीन हो गई, तो रेट निकालेंगे तो तीन रुपया इंटरेस्ट मिला कितने रुपया पर, प्रिंसिपल पर मिलता है हमेशा इंटरेस्ट बारह रुपया पर इंटू सौ, तीन से चार बार में कटा दिया और चार से से पच्चीस बार में कटा दिया, मतलब आपका रेट क्या हो गया, पच्चीस परसेंट हो गया।
तो देखो मैंने आपको ये सिखा दिया कि अगर प्रिंसिपल और अमाउंट दिया हो तो इंटरेस्ट कैसे निकालेंगे, एक साल में कन्वर्ट कर लेंगे। प्रिंसिपल और इंटरेस्ट दिया हो तो कैसे निकालेंगे, ऐड कर कर अमाउंट बना लेंगे। और अमाउंट अमाउंट दिया हो, अगर दो अमाउंट आपके पास दे दिए गए हैं तब भी आप उसे एक साल में कन्वर्ट कर सकते हो। पहले वाले अमाउंट को प्रिंसिपल मान लोगे और अगला वाला अमाउंट को अमाउंट मान लोगे, जिससे आप क्वेश्चन के आंसर को निकाल सकते हो। अब चलते हैं हम लोग चौथे क्वेश्चन की तरफ। Question number four. Question number four में हम लोग को ये देखना होगा कि मान लो कि ये प्रिंसिपल और अमाउंट के बिहाफ पे एक आध क्वेश्चन और करा दे रहा हूँ आप लोगों को, एक बार देख लेना। अब क्वेश्चन है कि a certain sum of money, a certain sum of money become, a certain sum of money become 5400 after 4 year, 54,000 after 4 year and become 59582, 59582 after 7 year, find the rate of compound interest. अब यहाँ पर देखना कि बोला कि एक कोई प्रिंसिपल है, वो प्रिंसिपल क्या है, 3 साल के बाद, 4 साल के बाद, फा-, आ, 4 साल के बाद 54,000 बन गया और वही प्रिंसिपल 7 ईयर के बाद 59,582 बन गया। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या था? तो दो अमाउंट दिया तो एक वाले अमाउंट को इसको प्रिंसिपल मान लेंगे, इससे अमाउंट मान लेंगे। डिफरेंस कितना हो गया, 3 साल का। इट मीन्स इसे क्यूब रूट करेंगे तो दिख रहा है कि ये 3 जीरो है तो क्यूब रूट होगा ही होगा, लेकिन ये क्यूब रूट नहीं है, 54 किसी का क्यूब रूट नहीं होता है, मतलब 27 लेकिन क्यूब रूट होता है, तो 2 से कटा देंगे इसे, तो 2 से कटा लेंगे तो 27,000 हो जाएगा, और 2 से कटा लेंगे तो 2 4 ये हो जाएगा। तो 2 से कटाने के बाद ये वैल्यू मिल गई। तो देखो ये क्यूब रूट होता है, इसलिए एक साल में लाने के लिए इस 27,000 का क्यूब रूट, मतलब इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है आपको, साफ साफ दिख जाता है कि किसका क्यूब रूट है और डायरेक्टली आप आंसर लिख सकते हो एक क्यूब रूट। तो ये हो जाएगा 30 का और ये हो जाएगा 31 का क्यूब रूट है। क्यूब रूट निकाल लीजिएगा, क्यूब रूट का मेरा वीडियो भी पड़ा हुआ, क्यूब रूट कैसे निकालते हैं उसे भी एक बार देखकर आप समझ सकते हैं। अब यहाँ पर प्रिंसिपल हो गया एक साल में 30 और अमाउंट हो गया 31। आपको इंटरेस्ट कितना मिला बेटा, इंटरेस्ट 1 मिला। तो रेट निकाल लेंगे, 1 रुपया किस पर मिलेगा, हमेशा इंटरेस्ट किस पर मिलता है, प्रिंसिपल पर मिलता है। तो प्रिंसिपल की राशि क्या है, 30 रुपीज है, तो ये 30 हो गई इंटू 100 कर दिया, तो ये वैल्यू आपका आ जाएगी ten by three, it means कि three one by three percent आपका रेट हो गया। तो देखिए कि कभी भी अमाउंट और अमाउंट के भी पर रेट निकालना बहुत ही आसान काम है।
अब अगला क्वेश्चन लेकर चल रहे हैं आप लोग को पास, बहुत ही नया क्वेश्चन है, उसको देखिएगा ज़रूर। तो आपको मैं प्रिंसिपल अमाउंट से सिखा दिया, मैंने आपको प्रिंसिपल इंटरेस्ट से सिखा दिया, मैंने आपको अमाउंट अमाउंट से सिखा दिया। अब लेकर चल रहे हैं पांचवा नंबर क्वेश्चन कि अगर आपके पास, अगर आपके पास ऐसा कुछ वैल्यू ना दिया, अब आपके पास दो गुना तीन गुना चार गुना में दे देता है, कोई कभी वैल्यू दो गुना तीन गुना चार गुना में बोल देता है, तो उसे आप कैसे सॉल्व करोगे। जैसे एग्जांपल ले रहा हूं कि a certain sum of money money become 4 times of itself in 3 years and become 9 times of itself in 5 years. Find the rate of compound interest. बेटा रेट ऑफ COMPOUND INTEREST आपको निकालना है। बोला कि a certain sum of money, a certain sum of money become, uh, 4 time of itself in 3 years and 9 time of itself in 5 year, find the rate of compound interest. मतलब बोला कि कोई एक सर्टेन है भाई कि कोई भी प्रिंसिपल जो है, कोई भी प्रिंसिपल जो है 3 साल में बोला है कि 3 साल में 4 गुना हो गया। एक कोई प्रिंसिपल है और प्रिंसिपल 3 साल में 4 गुना हो गया और यही प्रिंसिपल बोला है कि 5 साल में 9 गुना हो गया। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या रहा होगा? सिंपल सी बात वही आ गई फिर आपके पास कि भाई हमको रेशियो चाहिए था, रेशियो के रूप में दिया ही हुआ है, तो दो अमाउंट हो गया, ये भी अमाउंट हो गया, ये भी अमाउंट हो गया, तो ये वाले अमाउंट बन गया प्रिंसिपल और ये वाला अमाउंट बन गया अमाउंट। अब ये कितने गैपिंग पर है, तो 2 साल के गैपिंग पर है। एक साल में लाएंगे तो ये 4 हो गया और ये 9 हो गया, वो 1 ईयर में करेंगे तो ये 2 और ये 3। इट मीन्स कि प्रिंसिपल हो गया 2 और अमाउंट हो गया 3। तो बेटा इंटरेस्ट कितना मिला, इंटरेस्ट मिला 1। अब रेट क्या हो जाएगा, 1 upon two into hundred equal to fifty percent आपका रेट हो गया। तो अगर ऐसे भी क्वेश्चन होंगे कि 2 गुना हो गया, 3 गुना हो गया, 4 गुना हो गया, तब भी आप आराम से इस क्वेश्चनों को कर सकते हो, रेट निकाल सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स को लेकर चलते हैं। अब यहाँ पर अमाउंट अगर इंटरेस्ट इंटरेस्ट दिया हो, जैसे क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपके पास दो इंटरेस्ट दिए हों, दो इंटरेस्ट का मतलब क्या हुआ, एक सिंपल इंटरेस्ट दिया हो और एक COMPOUND INTEREST दिया हो, और उसमें पूछ देता है कि आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा। तो जैसे क्वेश्चन मैं लेकर चल रहा हूँ, if the if the S I on a certain sum certain sum for five years is four hundred rupees, rupees four hundred and compound interest on same sum, on the same sum for two years is one hundred sixty-seven rupees. Find the rate. देखो हिंदी में बता दे रहा हूँ, क्वेश्चन है कि कोई किसी धन पर पाँच साल का साधारण ब्याज, किसी धन पर पाँच साल का साधारण ब्याज चार सौ रुपया हो जाता है और उसी धन पर उसी रेट से जो दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ छिहत्तर रुपया वन सिक्सटी सेवन हो जा रहा है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, तो सिंपल सी बात है कि कम सिंपल इंटरेस्ट दिया है पाँच साल का और COMPOUND INTEREST दिया है दो साल का, और आपसे पूछा गया है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या रहा होगा। तो यहाँ भी रेट निकालने की बात कर रहा है। तो देखो अब यहाँ पर प्रिंसिपल भी नहीं मालूम है आपको, अमाउंट भी नहीं मालूम है, केवल और इंटरेस्ट और इंटरेस्ट मालूम है। एक तो सिंपल इंटरेस्ट दिया हुआ है और दूसरा COMPOUND INTEREST दिया हो। तो इसे कैसे करोगे, मान लो कि ये प्रिंसिपल रहा होगा आपका और ये प्रिंसिपल पर पाँच साल का सिंपल इंटरेस्ट मिला होगा। बेटा सिंपल इंटरेस्ट हर साल का बराबर बनता है, तो अगर पाँच साल में सिंपल इंटरेस्ट चार सौ रुपया है, पाँच साल में सिंपल इंटरेस्ट चार सौ रुपया है, तो हर साल में कितना बनेगा, आप बोल सकते हो कि चार सौ डिवाइड बाई पाँच बना होगा, अगर बराबर है तो अस्सी रुपया। तो जो भी प्रिंसिपल था हर साल आपको जो इंटरेस्ट मिलेगा वो एट्टी रुपीज़ मिलेगा। Eighty, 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 80 और 80। ये कौन सा इंटरेस्ट मिलेगा? सिंपल इंटरेस्ट। तो सिंपल इंटरेस्ट मिला किस पर? प्रिंसिपल पर। जो भी प्रिंसिपल रहा होगा, जो भी रेट रहा होगा, अस्सी अस्सी रुपया इंटरेस्ट मिल गया। COMPOUND INTEREST में बेटा भी होता क्या है कि प्रिंसिपल का इंटरेस्ट तो मिलेगा ही मिलेगा, और उतना ही मिलेगा प्रिंसिपल का, प्रिंसिपल का इंटरेस्ट उतना ही मिलेगा जो सिंपल इंटरेस्ट में मिला था। मतलब अस्सी रुपया पहले साल यहाँ भी मिला होगा और अस्सी रुपया दूसरे साल यहाँ भी मिला होगा। कहाँ से? इस प्रिंसिपल की वैल्यू का। तो इस प्रिंसिपल की वैल्यू का इंटरेस्ट तो अस्सी रुपये यहाँ भी मिला होगा, अस्सी रुपये यहाँ भी मिला होगा। आप बोल सकते हो ना कि प्रिंसिपल वही था, रेट वही था, तो इंटरेस्ट तो वही मिलेगा। लेकिन COMPOUND INTEREST में होता क्या है कि इंटरेस्ट का भी इंटरेस्ट मिलता है, तो यहाँ पर आपको इंटरेस्ट का इंटरेस्ट जरूर मिलेगा। तो इंटरेस्ट का इंटरेस्ट कैसे मिलेगा? आप यहाँ पर देखो कि 80 प्लस 80 अगर करते हैं तो 160 रुपया होता है, लेकिन COMPOUND INTEREST बोल रहा है कि 167 है। यहाँ पर 80 प्लस 80 160 होता है, लेकिन यहाँ पर आपके क्वेश्चन में दिया है कि COMPOUND INTEREST की राशि जो है वो कितनी है, 167 है। तो बट ऑब्वियस की जो सेवन रुपीज होगा वो क्या होगा, इंटरेस्ट का इंटरेस्ट होगा। बोल सकते हैं ना कि जो सात रुपया जो एक्स्ट्रा है यहाँ पर, ये 167।